हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Vaishali campus में। दोस्तों एक बार मैं फिर से आप लोगों को बता रहा हूं कि ALP CBT 2 में आप लोगों का अभी भी कन्फ्यूजन बना हुआ है, क्योंकि मुझे मैसेज कमेंट पे इतने कमेंट आ रहे हैं सिर्फ CBT 2 part B के लिए। तो इसमें हम सिर्फ पार्ट बी के बात करेंगे, पार्ट ए के नहीं। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आ रहा है कि CBT 2 में कितने नंबर बढ़ सकते हैं, Normalisation होगा या नहीं, पार्ट बी में सबसे ज़्यादा किसका फ़ायदा होगा। तो इस तीनों क्वेश्चन पे हम आप एक एक करके आपको डाउट क्लियर कर देंगे, तो आप शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चेक कर लें, अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। तो चलिए हम आपका एक एक डाउट क्लियर कर देते हैं इस वीडियो में। देखिए सबसे पहला मैं ये सेकंड नंबर क्वेश्चन लेता हूँ, पार्ट बी में Normalisation होगा। मैं सब वीडियो में बता रहा हूँ होगा। आप जो एक वीडियो वायरल हो रही है कॉल रिकॉर्डिंग करके कुछ, तो देखिए उस पर हम लोग विश्वास नहीं कर सकते हैं। कॉल रिकॉर्डिंग पे अब उस पर कोई ऑप्शन तो दिखाई दे नहीं रहा है। ऐसे आप लोग भी जानते हैं कि Normalisation होगा क्योंकि नंबर ऑफ शिफ्ट में एग्ज़ाम हुए हैं, आपका टोटल 10 शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है। तो अगर नहीं होता है तो इस यहाँ पे फेयर नहीं होगा, क्योंकि कोई भी शिफ्ट के अप या डाउन पेपर का लेवल था पार्ट बी में भी, आप ये भी जानते हैं। और आपका नॉर्मल जो ये नोटिफिकेशन आया हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि CBT 1 and CBT 2, मतलब जितने भी स्टेज होंगे एग्ज़ाम का लिखा हुआ है उसमें, और सभी में Normalisation किया जाएगा। तो उसमें कहाँ लिखा हुआ है कि आप लोग बोलते हैं कि नहीं लिखा हुआ है, ट्रेड का है, तो क्वालिफाइड नेचर था। तो पार्ट हमें ये बताइए, CBT 1 जो हुआ है वो भी तो आपको क्वालिफाइड नेचर ही बाद में कर दिया गया है, क्योंकि जितने परसेंटेज डिसाइड किया गया था उतने ही पे आपका सिलेक्शन लिया गया है। चाहे लड़के 15 गुना हो या 25 गुना हो या 10 गुना हो, सबको जितना भी क्वालिफाई किया है सबको ले लिया गया। तो वहाँ तो Normalisation किया गया है, तो यहाँ भी क्यों नहीं करेगा Normalisation, ये बात बताइए आप लोग पहले। अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट में ज़रूर कमेंट करके बताएं। अब देखिए, अब सबसे दूसरा क्वेश्चन हम लेते हैं, CBT 2 part में कितने नंबर बढ़ सकते हैं, सबसे ज़्यादा इंक्वायरी यही आ रही है। तो देखिए मैं यही बता रहा हूँ, आपका बहुत सारे ट्रेड था, electrical, electronics, wireman, electronics, radio and TV, इसके बाद ट्रैक्टर मैकेनिक, उसके बाद कारपेंटर। तो देखिए सबसे फ़ायदा इन लोगों का होगा जिनका दसों शिफ्ट में एग्जाम हुआ था। अगर नंबर ऑफ क्वेश्चन पेपर ज़्यादा होंगे, मान के चलिए 10 शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, तो यहाँ Normalisation में हो सकता है कि पेपर का लेवल अप एंड डाउन बहुत ज़्यादा होगा। अगर कोई शिफ्ट, अगर मान के चलिए 3 शिफ्ट, 2 शिफ्ट या 5 शिफ्ट या 4 शिफ्ट में एग्जाम हुआ होगा, तो यहाँ पे क्वेश्चन का मतलब हो सकता है कि मतलब जो क्वेश्चन तैयार किया गया हो पेपर वो मतलब उतना वेरिएशन नहीं हुआ होगा, तो इनको हो सकता है कि कम फायदा मिले। और जो जिनके 10 शिफ्ट में टोटल 10 के 10 शिफ्ट में एग्जाम हुए थे तो उनके बहुत ज़्यादा फायदा होगा, ये बात जान जाइए। अब रही बात सबसे ज़्यादा कारपेंटर के लिए आ रही है कि कारपेंटर में बताया जा रहा है सिर्फ एक शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है। तो देखिए वहाँ पे अगर हो सकता है कि आप लोगों को पूरा जानकारी नहीं हो कि पार्ट, क्योंकि मुझे जहाँ तक अभी तक जानकारी है कि सभी को मिक्स करके एग्ज़ाम लिया गया है। सभी दिन आप लोग भी जानते हैं कि सब लड़के ग्रुप में मिक्स थे। आप अगर एग्ज़ाम दिए ही होंगे तो आपके बगल में कोई दूसरा ट्रेड का बैठा बैठा हुआ मिलेगा। तो ऐसे करके पूरा मिक्स करके एग्ज़ाम लिया गया था। अब बात करें कि कितने नंबर बढ़ सकते हैं, तो देखिए दोस्तों अगर मैक्सिमम बताऊं तो आपके 7 से लेके 10 नंबर तक मैक्सिमम बढ़ सकते हैं, और मिनिमम वही मतलब 5-6 नंबर तो बढ़ेंगे ही, मिनिमम 5-5 नंबर तो बढ़ेंगे ही, मैक्सिमम 10 नंबर तक मैं बता रहा हूँ बढ़ने के चांस है, क्योंकि जिनके 10 शिफ्ट में एग्जाम हुए हैं तो वहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चन पेपर ज़्यादा होंगे तो वहाँ वेरिएशन भी ज़्यादा आई होगी, तो वहाँ बढ़ने के ज़्यादा चांस है। जैसे इलेक्ट्रिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, मैकेनिकल हो गया, ये सब के बहुत दसों दिन लड़के मौजूद थे पेपर में, 10 दिन भी, तो 10 दिन भी यहाँ पे मौजूद थे। मतलब यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा मतलब ग्रुप में सेट किया गया था, तो ज़्यादा इनके बढ़ने के चांस ज़्यादा है। अब मैं भी बता दूं आपको तो कि मैक्सिमम 10 नंबर बढ़ेंगे, मतलब 5 से लेकर 10 नंबर तक के बीच में ज़रूर बढ़ जाएंगे। अगर मैं बता दूं आपके नंबर, अगर सब मैं सभी वीडियो में बता रहा हूं, अगर 20 नंबर हैं, अगर 2-3 पे आप लोग ऑब्जेक्शन किए हैं तो आपके 26.25 से आने से कोई नहीं रोक सकता है। यहाँ से मात्र मान के चलिए आपको 6.5 नंबर बढ़ने हैं, 6.5 नंबर बढ़ गया तो आप क्वालिफाई कर जाइएगा। अगर आप लोग भी जानते हैं कि हर शिफ्ट में मिनिमम 2 से 3 क्वेश्चन गलत थे, तो ये परसेंटेज आपके 26.5 से घट के कितना जाएंगी, 25%। अगर आपके 20 नंबर हैं तो आप 25 नंबर तक इंक्रीज जरूर हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग कंफर्म रहिए। और ज़्यादा जो भी वायरल वीडियो हो रही है कॉल रिकॉर्डिंग पर करके, कुछ दिन जो भी कॉल रिकॉर्डिंग वाले सिर्फ एक चैनल वाले हैं, मैं वहाँ नाम नहीं ले रहा हूँ, कुछ दिन पहले उन्होंने बताता था कि Normalisation होगा होगा, और यही 2 से 4 दिन पहले से एक कॉल रिकॉर्डिंग करके बताया जा रहा है सिर्फ कि Normalisation नहीं होगा। तो उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है, हो सकता है वो सब फेक भी हो, उस पर कुछ कहा नहीं जा सकता है।
तो अगर वीडियो अच्छी लगी, अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपसे एक्सपेक्टेड है कम से कम इस पर 500 लाइक ज़रूर कीजिए। अगर कोई भी कमेंट है तो कमेंट करके बताएं। और आप लोगों को बता दूं कि मैं एक ग्रुप डिस्कशन ला रहा हूं, जो आप लोग भी जानते हैं कि बिहार में जैसे ग्रुप डिस्कशन होती है, तो मैं यहाँ पे ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन चालू कर रहा हूँ। 3 बजे से उसकी क्लास लगेगी, 3 से 4। इसमें 200 प्लस क्वेश्चन मैं आप लोगों से भरवाली पूछूंगा, आपको कमेंट करके आंसर देनी है। तो मैं 3 बजे से लाइव आ रहा हूँ, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइव आइए। Thank you. जैसे भी कोई कमेंट है तो कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट अपडेट आपसे मिलता हूँ। Thank you so much.